अस्सलाम वालेकुम। I hope आप लोग खैरियत से होंगे। जो पिछला सेशन हमारा हुआ है उसके अंदर हम लोगों ने डीपली डिस्कस किया था प्रोडक्ट हंटिंग किस तरीके से करनी है। आज के सेशन के अंदर हम लोग बात करेंगे कि प्रोडक्ट की लिस्टिंग किस तरह होगी और Product Listing का ऑप्टिमाइज्ड वे क्या है। और इंशाल्लाह आज ही से हम लोग रैंकिंग के ऊपर आ जाएंगे और फिर रैंकिंग कवर करेंगे। प्रोडक्ट को दराज पे लिस्ट करने के लिए आप लोग अपने सेलर सेंटर के ऊपर आने के बाद प्रोडक्ट्स के टैब के अंदर आके ऐड न्यू प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से यहाँ पे दराज आपसे दो बेसिक इंफॉर्मेशन पूछ रहा है, एक प्रोडक्ट नेम या फिर प्रोडक्ट टाइटल और दूसरी प्रोडक्ट की कैटेगरी। अच्छा, प्रोडक्ट नेम जो है उसको पहले मैं बता दूं है क्या, ये शो कैसे होगा आपको। जैसे ये एक प्रोडक्ट है, ये ये जो आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है ये है इसका प्रोडक्ट नेम या टाइटल। दराज ये सजेस्ट करता है कि आप अपने प्रोडक्ट नेम के अंदर ब्रांड नेम, जो आपका ब्रांड नेम है वो, और आपकी प्रोडक्ट का की फीचर, मतलब आपकी एक प्रोडक्ट है उसकी बहुत सारी स्पेसिफिकेशंस होती हैं, उसमें से कोई एक मेन स्पेसिफिकेशन, जैसे कि अगर हम शूज़ की बात कर रहे हैं तो लेदर शूज़, लेदर क्या है उसकी मेन स्पेसिफिकेशन है। आपने मेन स्पेसिफिकेशन इस्तेमाल करनी है, अपना ब्रांड नेम इस्तेमाल करना है, अपना आ, आपको उसमें मॉडल नंबर इस्तेमाल करना है और कलर इस्तेमाल करना है और उसके साथ प्रोडक्ट का नाम। ये दराज आपको सजेस्ट करता है। लेकिन आप ऑब्वियसली एक न्यू सेलर हैं, आपका कोई ब्रांड तो है नहीं, तो आप अपने प्रोडक्ट टाइटल के अंदर ब्रांड नेम इस्तेमाल नहीं करेंगे। इससे ये होगा कि आपकी जो टाइटल है उसके ऊपर फिर उसकी ऑप्टिमाइजेशन पे नेगेटिव इम्पैक्ट जाएगा, क्योंकि जैसे अगर मेरा ब्रांड हमज़ा शॉप है फॉर एग्जांपल, तो मैं अगर अपने टाइटल के अंदर एक ऐसा वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ कि जो टाइटल से इर्रेलेवेंट है, उससे ये होगा कि मेरी जो लिस्ट है उसकी SEO के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, उसकी रैंकिंग के अंदर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, और जो बायर है, ठीक है, वो भी जब मेरी टाइटल को मेरे देखेगा तो उसके ऊपर भी नेगेटिव इम्पैक्ट ही पड़ेगा, क्योंकि बायर जो है वो टाइटल और पिक्चर ये दो चीज़ें सबसे पहले देखता है। तो टाइटल अगर करेक्ट नहीं है आपका तो फिर बायर के कन्वर्ट होने के चांसेस कम है। क्योंकि दराज के ऊपर देखें, एक चीज़ अपने जहन में ये रखें कि जो आवाम है ना, हमारी पाकिस्तान की जो आवाम है, उनके दो पर्सपेक्टिव हैं।
Daraz के लिए। एक ये कि आधे इसमें से लोग ये समझते हैं कि Daraz के ऊपर जितने भी सेलर्स बैठे हुए हैं वो जाहिल बैठे हुए हैं, ठीक है, और आधे सेलर्स ऐसे हैं कि जो तमीज़ के हैं, मतलब कि एक तरीके से कहा जाए उनको काम करने की तमीज़ है। तो अगर आपका टाइटल बिल्कुल अजीब तरीके से आपने लिखा हुआ है, जैसे कि आपको अक्सर ऐसी Daraz के ऊपर प्रोडक्ट्स नज़र आती हैं कि जिनके टाइटल बहुत ख़राब तरीके से लिखे होते हैं, उससे ये होता है फिर कस्टमर भागता है, ठीक है। उसको ये लगता है कि यार ये सेलर जो है ये ये सेलर शायद कोई तमीज़ का सेलर नहीं है, और जब इसने टाइटल ही इतना गंदा लिखा हुआ है तो ये इसकी जो प्रोडक्ट है वो भी ख़राब ही होगी, ठीक है। तो ऐसे आपके अच्छे खासे कस्टमर्स आपके आपकी जो प्रोडक्ट है उससे दूर भागेंगे। तो प्रोडक्ट टाइटल बड़े आपने ध्यान से लिखना है। अब अगर मैं बात करूं फॉर एग्जांपल, अभी यहाँ पर हम एग्जांपल लेके चलते हैं कि हम टी शर्ट्स की बात कर रहे हैं, टी शर्ट अभी हम लिस्ट करते हैं, तो टी शर्ट का जो एक सही तरीका है उसका टाइटल लिखने का वो क्या होना चाहिए। सबसे पहले आपकी जो मेन स्पेसिफिकेशन है आपकी प्रोडक्ट की, जैसे हम बात कर रहे हैं टी शर्ट की, तो उसके अंदर उसकी मेन स्पेसिफिकेशन है जैसे राउंड नेक 100% कॉटन, ये मेरी प्रोडक्ट की की स्पेसिफिकेशन है। अच्छा, इसमें एक चीज़ आपने और बड़ा ध्यान रखना है, वो ये कि आपने प्रोडक्ट का टाइटल लोअर केस में नहीं लिखना। ऐसा ना हो कि आपके जो आपने जितने भी वर्ड्स लिखे हैं वो सारे वर्ड्स लोअर केस के अंदर आप लिख दें, ठीक है, या फिर आप सारे वर्ड्स अपर केस के अंदर लिख दें। ना आपने अपर केस इस्तेमाल करना है, अपर केस मतलब कैपिटल लेटर्स, लोअर केस मतलब जो लोअर लेटर्स होते हैं, ठीक है। तो आपने अपने लेटर्स जो हैं यहाँ पर जो आप वर्ड्स इस्तेमाल करेंगे वो सेंटेंस केस के अंदर करेंगे, मतलब कि आपका हर वर्ड का जो पहला अल्फ़ाबेट है वो कैपिटल होना चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि राउंड है तो राउंड का जो आर है वो कैपिटल है, फिर नेक है, नेक का एन कैपिटल है, ठीक है। ये एक ऑप्टिमाइज्ड वे है अपने टाइटल को लिखने का। तो आपने तमाम लेटर्स जो है अपर केस में नहीं लिखने, ना ही लोअर केस में लिखने, सेंटेंस केस में लिखने। हर वर्ड का पहला अल्फ़ाबेट कैपिटल होना चाहिए। तो आपने पहले जो आपका इसके अंदर मेन आपका स्पेसिफिकेशन आपकी आ गई, ठीक है, राउंड नेक 100% कॉटन। उसके बाद अब आप यहाँ पे लिखेंगे कलर, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे ब्लैक कलर।
ठीक है। अब हो सकता है कि आपकी जो ये लिस्ट है इसके अंदर कलर वेरिएशंस हो, हो सकता है ब्लैक के साथ मरून भी हो, वाइट भी हो, ब्राउन भी हो, तो आप ब्लैक के साथ मरून, वाइट, ब्राउन भी आगे लिख सकते हैं, ठीक है। कलर्स के अंदर अगर मैं आगे ब्लैक के साथ फिर मैं मरून भी लिख देता हूँ आगे, फिर मैं उसके साथ वाइट भी लिख देता हूँ, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं होता और मैं टी शर्ट्स दराज के ऊपर बेच रहा होता तो मैं यहाँ पे हर जो मेरी लिस्ट है उसको मैं अलग-अलग करता कलर्स के हिसाब से। जैसे ब्लैक कलर की लिस्ट ही पूरी अलग होती और जो वाइट कलर है उसकी लिस्ट पूरा जो है डिफरेंट होती, ठीक है। तो यहाँ पर अभी ब्लैक कलर हमने लिख दिया। उसके बाद अब ये चीज़ सबसे इम्पॉर्टेंट है, वो ये कि आपका जो प्रोडक्ट टाइटल है उसके अंदर आपका प्राइमरी कीवर्ड का होना लाजिम है। मतलब कि आपको मैंने बताया था कि प्रोडक्ट रिसर्च से पहले आपने कीवर्ड रिसर्च करनी है, ठीक है। आप सबसे पहले कीवर्ड को सेलेक्ट करते हैं ताकि उस कीवर्ड के अगेंस्ट आप प्रोडक्ट को हंट करते हैं और फिर उस कीवर्ड के ऊपर आप अपनी प्रोडक्ट को रैंक करा रहे होते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर टाइटल के अंदर अपना प्राइमरी कीवर्ड लाजमी लिखेंगे। जैसे कि मैं लिख देता हूँ टी शर्ट फॉर मैन, ठीक है। ये एक प्राइमरी कीवर्ड है मेरा जिसके अगेंस्ट मुझे अपनी जो लिस्ट है उसको रैंक कराना है, तो मैंने यहाँ पे अपना प्राइमरी कीवर्ड लिख दिया। अब अगर बायर इस टाइटल को पढ़ेगा, ठीक है, तो इस, इस टाइटल को पढ़ने के बाद बायर के ऊपर एक बड़ा अच्छा इम्पैक्ट जाएगा और उसके कन्वर्जन के चांसेस बढ़ेंगे, ठीक है। क्योंकि हमने तो कोशिश ये करनी कि हमें हर एस्पेक्ट से अपनी कन्वर्जन रेट बढ़ाना है, चाहे वो ऑप्टिमाइजेशन हो, हर लिहाज से हमने अपने कहीं कोई कसर नहीं छोड़नी, ठीक है। तो अब ये एक अच्छा सा हमें टाइटल लग रहा है और आपकी प्रोडक्ट जो भी हो, यहाँ पर एग्जाम्पल हमने शर्ट के लिए, टी शर्ट के लिए आपकी प्रोडक्ट जो भी हो उस उसी हिसाब से आप इसी फॉर्मूले को फॉलो करते हुए अपना जो टाइटल है उसको सेट कीजिएगा। अब टाइटल जब आप लिख लेंगे उसके बाद आपके पास दराज खुद आपको सजेस्ट कर रहा होगा कि आपके इस टाइटल के हिसाब से ये कैटेगरीज निकल के आ रही हैं हमारे सामने, ठीक है। तो आप इनमें से भी सेलेक्ट कर सकते हैं, वरना आप यहाँ पर जाकर इसको मैनुअली भी सेलेक्ट कर सकते हैं कैटेगरी को, ठीक है। अच्छा, कैटेगरी सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपनी प्रोडक्ट को गलत कैटेगरी के अंदर डालेंगे तो एक तो अप्रूव नहीं होगी प्रोडक्ट, और अप्रूव हो भी गई, ठीक है, हो भी जाती है अप्रूव, अगर अप्रूव हो भी गई तब भी आपको फिर उसकी जो रैंकिंग है उसके अंदर बड़े मसले मसाइल आएंगे, आप वो फिर आप उसको ऑप्टिमाइज नहीं है आपकी लिस्ट, फिर उसके अंदर रैंकिंग में मतलब बहुत सारे इशूज़ आएंगे। तो कैटेगरी आपने बहुत ध्यान से रखनी है जो भी आप रखें। कैटेगरी आप जैसे कि जो उस कैटेगरी के अंदर बेस्ट सेलर्स हैं उनकी, उनको आप ये यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं कि यार ये इसकी ये कैटेगरी का रोड मैप है, ठीक है। तो वही फिर आपने यहाँ पे देख के सेलेक्ट करना है। तो हमारे केस के अंदर फैशन आ गया, फिर मैन, फिर क्लोथिंग, फिर कैजुअल टॉप्स, फिर टी शर्ट्स, ठीक है। ये परफेक्ट कैटेगरी है इस प्रोडक्ट की, तो मैंने सेलेक्ट कर ली। अब कैटेगरी सेलेक्ट करते ही इसने उस कैटेगरी के हिसाब से मेरे सामने और नए ऑप्शंस डाल दिए। अच्छा, अब आपकी जो भी कैटेगरी होगी, ठीक है, ऑब्वियसली आपने कोई और प्रोडक्ट हंट किया हुआ है और उस प्रोडक्ट के ऊपर आपको डिफरेंट वेरिएशंस नज़र आएंगे, डिफरेंट एट्रीब्यूट्स नज़र आएंगे प्रोडक्ट के, तो ऑप्शंस टोटली डिफरेंट होंगे, ठीक है। तो आप घबरा मत जाइएगा कि यहाँ पर तो अलग ऑप्शंस आ रहे हैं और जब आप लिस्ट कर रहे हो अपनी प्रोडक्ट को तो वहाँ पर आपके पास अलग ऑप्शंस आ रहे हैं। आसानी ऑप्शंस होते हैं, बस आपने पढ़ना होता है। फिर भी आपको समझ में ना आए तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा। खैर, कैटेगरी के बाद ये आपसे पूछ रहा है कि वीडियो यूआरएल अगर आपके पास है तो आप यहाँ पे उसको अपलोड कर सकते हैं। तो मैं सजेस्ट करूँगा आपको, बल्कि सजेस्ट नहीं रेकमेंड करूँगा कि आपकी जो भी प्रोडक्ट है उसकी आप एक यूट्यूब के ऊपर अच्छी सी वीडियो बना के अपलोड करें और वहाँ से यूआरएल कॉपी करके, यूआरएल ये होता है, ये होता है यूआरएल, ठीक है, यूआरएल कॉपी करके आप यहाँ पे डालें तो उससे एक अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा आपकी लिस्ट के ऊपर। उसके बाद आपके पास हैं प्रोडक्ट एट्रीब्यूट्स। अब यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको उसने दिए हुए हैं, जिन ऑप्शंस के अंदर कुछ ऐसे हैं जो कि मैंडेटरी हैं, कुछ ऐसे ऑप्शनल हैं, आपकी मर्ज़ी आप भरें या ना भरें। लेकिन जितने ज़्यादा आप यहाँ पे ऑप्शंस को फिल करेंगे उतना ही आपकी लिस्ट ऑप्टिमाइज़ होगी, उतना ही आपकी लिस्ट SEO फ्रेंडली होगी, उतना ही आपकी जो लिस्ट है वो जल्दी रैंक होगी। ठीक हो गया, क्योंकि यही सारे ऑप्शंस आपको आपके जो प्रोडक्ट पेज है उसके ऊपर शो हो रहे होते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पर जितने ज़्यादा आप ऑप्शंस फिल करेंगे उतना ही आपके लिए फ़ायदा है। अब सबसे पहले ये आपसे पूछ रहा है ब्रांड नेम। ठीक है, ब्रांड नेम आप सिंपली ये क्वेश्चन मार्क जो है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये आपके पास ऑप्शन दे रहा है please click here to request for a new brand. इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये आपको दूसरे पेज के ऊपर ले जाएगा और दूसरे पेज के ऊपर ले जाने के बाद आप यहाँ पर अपना ब्रांड नेम, जैसे कि मैं रख लेता हूँ HamzaDS, इसको आप सबमिट कर देंगे। इसको मैं कर देता हूँ HamzaDS 1, ये भी ऑलरेडी एग्जिस्ट, HamzaDS 12। ठीक है, तो आप यहाँ पर ब्रांड नेम डालेंगे और फिर ये आपको कह देगा कि आपकी रिक्वेस्ट हमें रिसीव हो चुकी है और हम आपको अप्रूवल की अपडेट ईमेल के थ्रू कर देंगे, जो आपकी ऑफिशियल ईमेल है इस सेलर सेंटर की।
ठीक है, तो आपका ब्रांड नेम अप्रूवल के बाद आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके पास जब आप सर्च करेंगे, जैसे कि यहाँ पर एक एच ए एक ब्रांड है, ठीक है, तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, आप ऐसे फिर आपका भी यहाँ पे ब्रांड नेम शो हो रहा होगा जो आपने अप्रूवल के लिए भेजा उनको, तो उससे आप इसको फिर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपका आपसे कुछ फील्ड्स हैं यहाँ पे जो कि मैंडेटरी हैं, जैसे कि एक हाइट की फील्ड है और एक साइज़ की फील्ड है कि आपने जो पिक्चर्स लगाई हैं, ऑब्वियसली अगर आप टी शर्ट की पिक्चर लगा रहे हैं तो वहाँ पर आप आपका कोई मॉडल होगा, ठीक है, कोई बंदा मॉडल कोई आपका टी शर्ट पहन के सामने खड़ा होगा, तो उसका आपने यहाँ पे बताना है कि वो जो मॉडल है उसकी हाइट ये है और उसने जो साइज़ पहना हुआ है वो ये पहना हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपकी जितनी फील्ड्स हैं वो तमाम फील्ड्स ऑप्शनल हैं, आप भरें या ना भरें, कि नंबर ऑफ़ पीसेस क्या हैं और फिर कौन से सीज़न की है, समर, तो ये जितनी डिटेल्स आप डालेंगे इसके अंदर, ठीक है, उस उतना ही आपकी जो लिस्ट है वो SEO फ्रेंडली बनेगी और जल्दी रैंक होगी, ठीक है। तो कोशिश करें कि आपकी जो भी प्रोडक्ट टाइप हो उसके अंदर जो भी ये आपसे सवाल पूछ रहा है, यहाँ पे ऑप्शंस आपको दे रहा है, उसको आप फिल लाजमी करें, ठीक है। अच्छा, कुछ ऐसे ऑप्शंस आपके पास आएंगे जो आप फिल नहीं कर सकते, ठीक है, या आप बोलेंगे यार इसके अंदर मतलब वो बिल्कुल हट के कुछ ऑप्शंस ऐसे होंगे तो आप उनको छोड़ भी सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप हंड्रेड परसेंट फिल कर दें, लेकिन कोशिश ये करें कि आपने मैक्सिमम इसको फिल करना है। अब यहाँ पर आपसे मॉडल, जैसे कि आप यहाँ पे टी वन टू फाइव मैंने मॉडल नंबर भी डाल दिया, फिर ये आपसे स्लीव्स पूछ रहा है, शॉर्ट स्लीव्स हैं, फिर ये आपसे यहाँ पे कलर है, एज रेंज है कि आप बता दें अट्ठारह से पच्चीस। तो इस तरीके से आप यहाँ पर कोशिश करें कि सारे ब्रांड्स को, सारी फील्ड्स को आप फिल आउट करें। और ये फील्ड्स जो हैं, फिर मैं आपको बता रहा हूँ ये टी शर्ट के लिए हैं, हर प्रोडक्ट की एट्रीब्यूट्स अलग होंगे, आपने जो सेलेक्ट किया है उसकी फील्ड्स डिफरेंट होंगी, ठीक है। तो उसी हिसाब से फिर आप इसको यहाँ पे फिल करेंगे। अगर यहाँ कोई चीज़ समझ में ना आ रही हो, आपने कोई ऐसा चूज़ किया है प्रोडक्ट के जिसके अंदर आपको समझ नहीं आ रहा कि क्या ऑप्शन डालना है, आप मुझसे राब्ता कीजिएगा, मुझसे व्हाट्सएप के ऊपर, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपने, जैसे वी नेक है, ओ नेक है, सब कुछ आपने भरना है। जितना ज़्यादा आप भरेंगे उतना ही आपका फ़ायदा है इसके अंदर। अब आ जाते हैं डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन पे। अब इस सेक्शन के अंदर आपके पास सबसे पहले वो पूछ रहा है हाइलाइट्स, ठीक है। हाइलाइट्स हमेशा आप याद रखिएगा कि आपके जो ये वाला जो सेक्शन है आपका, यहाँ पर आपकी हाइलाइट्स शो हो रही होती हैं, ठीक है। तो इधर आपने हाइलाइट्स डालनी है, मैं कॉपी कर लेता हूँ।
इसको आप यहाँ पे एडिट भी कर सकते हैं, ठीक है। इसको मैंने बुलेट पॉइंट्स के अंदर डाल दिया। यहाँ पर मैक्सिमम आप आठ बुलेट पॉइंट्स डाल सकते हैं। तो कोशिश करें कि पाँच से आठ के बीच के अंदर आपके बुलेट पॉइंट्स हों, और बुलेट पॉइंट्स ऐसे हों कि जिसके अंदर आपकी प्रोडक्ट की कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस आपने यहाँ पे बताई हुई हों कि प्रोडक्ट क्या है, उसकी क्या खसूसियात हैं, ठीक है। ये आप भरें। इसको भरने के बाद अब आ जाएगा लॉन्ग डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर आप अपनी प्रोडक्ट के बारे में बताएंगे, ठीक है। अपनी प्रोडक्ट की पिक्चर्स अपलोड करेंगे। पिक्चर्स आपने लाजमी अपलोड करनी है अपनी प्रोडक्ट की, या आपकी आपकी लिस्ट को ऑप्टिमाइज़ करेगा, आपको SEO के अंदर हेल्प करेगा, ठीक है। क्योंकि याद रखिएगा कि आप ये सारी चीज़ें आपकी रैंकिंग के अंदर काउंट होंगी, ठीक है। अभी हम रैंकिंग के ऊपर जब बात करेंगे तो सारा उसी का पार्ट है ये, क्योंकि लिस्ट आपकी जितनी ऑप्टिमाइज्ड होगी उतना ही जल्दी रैंक होगी, ठीक है, तो उतना ही फिर ऊपर आएगी। तो अगर आप इसके अंदर अपनी पिक्चर्स का इस्तेमाल करेंगे, और ऐसी पिक्चर्स का आपने इस्तेमाल करना है कि जो अच्छी क्वालिटी के अंदर हों, और जो फिर आपने अपनी प्रोडक्ट को डिस्क्राइब करना है यहाँ पे, और उसकी आपने की पॉइंट्स उसके अंदर बताने हैं, क्या खसूसियात हैं, क्या अच्छाइयाँ हैं, और सारी चीज़ें आपने यहाँ पे लिखनी है। और सौ से डेढ़ सौ वर्ड्स या आपको दराज सजेस्ट करता है कि यहाँ पर आप भरें। तो सौ से डेढ़ सौ वर्ड्स जब आप यहाँ भरेंगे तो उसके अंदर आपने कोशिश ये करनी है कि तीन से चार दफ़ा आप अपना जो प्राइमरी कीवर्ड है उसका भी इस्तेमाल करें, ठीक है। क्योंकि एज़ पर गूगल आप अगर हंड्रेड वर्ड्स कहीं लिख रहे हैं तो उसके अंदर SEO के लिए आप अपने कीवर्ड का टू परसेंट इस्तेमाल करते हैं, मतलब उन हंड्रेड वर्ड्स में से टू परसेंट आपके कीवर्ड होने चाहिए, ये गूगल कहता है। तो आप उस ही पॉलिसी को यहाँ पे अपनाएंगे, और यहाँ पर अगर आप हंड्रेड टू वन फिफ्टी आपको दराज कहता है कि आपके पास कीवर्ड्स होने चाहिए यहाँ पे, तो सॉरी वर्ड्स होने चाहिए, तो आप उन हंड्रेड से लेके वन फिफ्टी वर्ड्स के दरमियान में अपने तीन चार दफ़ा अपना जो प्राइमरी कीवर्ड है उसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। जैसे कि आपका प्राइमरी कीवर्ड जो है वो है टी शर्ट्स फॉर मैन। अब आपने अपना प्राइमरी कीवर्ड इस्तेमाल कर लिया टी शर्ट्स फॉर मैन। अब यहाँ पर एक चीज़ नोट करने वाली है, वो ये है कि मैंने आपको बताया था कि आपकी जो प्रोडक्ट है वो एक पर्टिकुलर कीवर्ड के अगेंस्ट आप रैंक करा रहे हैं, लेकिन होता यह है कि उस कीवर्ड के साथ बहुत सारे और सजेशंस भी आ रहे होते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैं डिस्कस कर चुका हूँ पहले, तो उसकी डेप्थ में नहीं जाऊँगा। जैसे कि एक आपका प्राइमरी कीवर्ड है, जब हम सर्च कर रहे थे, हंटिंग कर रहे थे प्रोडक्ट की, हम स्लाइम की बात कर रहे थे, ठीक है, तो उसके अंदर एक आ रहा था स्लाइम किट आ रहा था एक, फिर आ रहा था स्लाइम फॉर किड्स आ रहा था सेकंड नंबर पे, फिर स्लाइम फॉर गर्ल्स आ रहा था, ठीक है। तो वो एक ही फैमिली के डिफरेंट कीवर्ड्स आपके सामने दराज आपको खुद सजेस्ट कर रहा था, ठीक है। तो आप कोशिश करें जो वो सजेशंस दराज आपको वहाँ पे दे रहा था उन कीवर्ड्स की, उसका इस्तेमाल आप यहाँ पे करें, ठीक है। आपका जो प्राइमरी कीवर्ड है वो आपने दो से तीन दफ़ा इस्तेमाल कर लिया, उसके बाद भी आपके पास रूम है। वो रूम क्या है कि आपने एक आपका हो गया टी शर्ट्स फॉर मैन, ठीक है। अब टी शर्ट्स फॉर मैन के बाद आपको नीचे और भी मिल रहे हैं सजेशंस, जैसे कि टी शर्ट फॉर बॉय, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप तीन चार पाँच दफ़ा आपके पास रूम मौजूद है कि आप अपने जो सेकेंडरी कीवर्ड्स हैं उसके ऊपर उसको भी आप यहाँ पे इस्तेमाल करें। इससे ये होगा कि आपकी SEO के अंदर आपको ये हेल्प मिलेगी कि जो सेकेंडरी कीवर्ड्स आपके हैं, जो दूसरे दराज आपको खुद सजेस्ट कर रहा था कीवर्ड्स, उसके अगेंस्ट भी आपकी प्रोडक्ट जो है रैंक करना शुरू करेगी। और देखें दराज के ऊपर यह है कि आपके जो कीवर्ड्स दराज सजेस्ट कर रहा होता है उसके अंदर जो एक प्राइमरी कीवर्ड के ऊपर प्रोडक्ट रैंक हुई हुई है, वही प्रोडक्ट आपको तकरीबन हर उससे मिलते जुलते कीवर्ड के ऊपर नज़र आ रही होगी, ठीक है। इस चीज़ को आप जहन में रखिएगा कि अगर एक primary keyword T shirts for man है तो अगर आप टी शर्ट फॉर बॉयज़ को सर्च करते हैं तो ये डिफरेंट कीवर्ड है, लेकिन इस डिफरेंट कीवर्ड के ऊपर आपको वही प्रोडक्ट जो कि टी शर्ट फॉर मैन के ऊपर रैंक हुई हुई है और उसकी उसका जो सेल्स वॉल्यूम है बहुत अच्छा है, उसके रिव्यूज़ बहुत अच्छे हैं, वो प्रॉपर रैंक हुई हुई है, तो वो आपको टी शर्ट फॉर बॉयज़ के ऊपर भी नज़र आ रही होगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना जब भी अपनी प्रोडक्ट को डिस्क्राइब करें तो उसके अंदर अपने सेकेंडरी कीवर्ड्स का भी कुछ कुछ इस्तेमाल आपने करना है। और फिर वही बात कि पिक्चर आपने लाजमी यहाँ पर अपलोड करनी है, तीन चार पिक्चर्स अच्छी हाई क्वालिटी के अंदर आप यहाँ पर अपलोड करेंगे, ठीक है, जो आपकी यहाँ पे शो हो रही होगी। ये जो यहाँ पे इस बंदे ने स्पेसिफिकेशंस लिखी हुई हैं, ठीक है, यहाँ पर आपकी पिक्चर्स शो हो रही होंगी। कुछ लिस्ट आपने ऐसी देखी होंगी, दराज पे आपको मिल जाएंगी, ठीक हो गया। तो उसके बाद जो भी आप यहाँ पे लिखेंगे उसको आप यहाँ पे सिंपली कॉपी और पेस्ट कर देंगे, ठीक है। इंग्लिश वाले सेक्शन में, इस सेक्शन में ऊपर से सिंपल आप कॉपी और यहाँ पर आके पेस्ट। उसके बाद आपसे ये पूछ रहा है कि what's in the box, box के अंदर क्या है, कि मतलब जब आपका पैकेज आपके कस्टमर के पास रिसीव होगा और जब वो पैकेज खोलेगा तो उस पैकेज के अंदर क्या क्या निकलेगा वो आपने यहाँ पे डालना है, ठीक है। जैसे कि अभी हम एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं टी शर्ट की, तो वन इंटू टी शर्ट, ठीक है। तो यहाँ पर आपने आइटम की क्वांटिटी लिखनी है कि एक अगर दो हैं तो यहाँ पर आप दो लिख देंगे, टू इंटू टी शर्ट, तीन है तो यहाँ पर तीन लिख देंगे, ठीक हो गया। उसके बाद अब यहाँ पर आपकी बात आ गई वेरिएशंस की, प्राइस की, स्टॉक की। अब इसके ऊपर बात कर लेते हैं। अब सबसे पहले ये आपसे पूछ रहा है कि कलर क्या है आपकी प्रोडक्ट का, तो हमने ऊपर ब्लैक लिखा हुआ है तो हमारा कलर है ब्लैक। अब ये आपसे पूछ रहा है कि ब्लैक कलर की जो पिक्चर्स हैं उनको आप अपलोड करें। अब पिक्चर्स के अंदर आप ये ख्याल रखिएगा कि आपका जो साइज़ है वो 500 इंटू फाइव हंड्रेड और two hundred, two thousand into two thousand pixels होना चाहिए, ठीक है। और एक चीज़ का बड़ा ख्याल रखिएगा कि ऑब्सीन इमेजेस नहीं होने चाहिए। यहाँ पे इन्होंने सख्ती से मना किया हुआ है, मतलब बेहुदा तस्वीरें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो मतलब होता है ना कि जैसे आप कोई ऐसा आइटम अपलोड कर रहे हैं जो फैशन से रिलेटेड है, तो उसके ऊपर फिर कुछ लोग ऐसी पिक्चर्स भी इस्तेमाल कर देते हैं जो बेहुदा होती हैं। तो ये आपको बोल रहा है कि आप ऐसी पिक्चर्स आपने इस्तेमाल नहीं करनी, तो प्रोडक्ट आपकी वरना अप्रूव नहीं होगी। तो सिंपल आप यहाँ पे अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे और अपलोड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपकी जो पिक्चर है उस कलर के अंदर, ठीक है, इसका अभी इसका मसला साइज़ का तो ये अपलोड नहीं होगी, लेकिन आपने साइज़ चेक करके इसको अपलोड करना है। तो जो उसका आ, कलर आप यहाँ पे लिख रहे हैं, ठीक है, उस ही कलर की पिक्चर्स आप अपलोड करेंगे। और पिक्चर्स आप कितनी अपलोड करेंगे, कोशिश करेंगे एटलीस्ट पाँच, कम से कम पाँच पिक्चर्स आप अपलोड करें। और उन पांच पिक्चर्स में से एक पिक्चर ऐसी हो जो लाइफ स्टाइल फ़ोटो हो। लाइफ स्टाइल फ़ोटोज़ वो होती हैं जो कि आपकी वाइट बैकग्राउंड के अंदर नहीं होती, ठीक है। बाकी आपने पिक्चर्स अपनी वाइट बैकग्राउंड के अंदर अपलोड करनी है, एच डी इमेजेस अपलोड करने हैं, ठीक है। आपकी पिक्चर की क्वालिटी बेहतरीन होनी चाहिए, आपकी पिक्चर्स के एंगल्स बेहतरीन होने चाहिए, ठीक है, और आपकी पिक्चर्स के साथ एक लाइफ स्टाइल इमेज भी होना चाहिए। तो ये आप टोटल अगर आप ब्लैक की बात कर रहे हैं तो उसके अंदर आपने इस तरीके से पिक्चर्स को अपलोड करना है। और कोशिश ये कीजिएगा, बल्कि कोशिश क्या आपने करना ही यही है कि पिक्चर के ऊपर कोई वाटर मार्क आपका ना हो, आपका कोई ब्रांड का नाम ना हो, आपकी कोई आइडेंटिटी उसके अंदर ना हो, ठीक है। आपने फुल प्रोफेशनली काम करना है और प्रोफेशनल काम यही है कि आप अपनी पिक्चर के ऊपर, क्योंकि अक्सर आपको नज़र आती हैं दराज के ऊपर ऐसी पिक्चर्स नज़र आती हैं, उस अंड की शंट पिक्चर्स होती हैं, बिल्कुल पता नहीं कहाँ से उठाते हैं लोग और अपलोड कर देते हैं। तो आपने ऐसा नहीं करना, आपने अपने जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनसे एक स्टेप आगे रहना है और अपनी पिक्चर्स के ऊपर बड़ा ध्यान देना है, क्योंकि फर्स्ट इंप्रेशन जो होता है वो आपकी पिक्चर्स होती हैं। तो पिक्चर्स जितनी आप अच्छी क्वालिटी के अंदर इस्तेमाल करेंगे तो उतना ही आपका फिर उसके ऊपर आपके क्लिक्स आएंगे, ठीक है। और रैंकिंग के अंदर सबसे पहली चीज़ है क्लिक्स। क्लिक्स आपके आएंगे फिर ही आपकी प्रोडक्ट ऊपर आना शुरू होगी, और क्लिक्स आएंगे तो ही आपकी सेल्स आएंगी, ठीक है। ऐसा तो नहीं हो सकता कि कोई उस पर क्लिक ना करे और ख़रीद ले, तो ख़रीदने से पहले क्लिक तो करेगा। तो आपकी पिक्चर्स जो हैं ये बहुत अच्छी क्वालिटी के अंदर होनी चाहिए, और इसके ऊपर अगर आप पैसा लगा, अगर आपके पास पैसा है तो आप प्रोफेशनल फोटोग्राफी करवा लें इससे, ठीक है। मैं आपको यही रेकमेंड करूँगा। ये आपको गालिबन सौ पचास रुपये के अंदर हो जाती है प्रोफेशनल फोटोग्राफी। सौ पचास रुपये की एक पिक्चर होती है, पाँच सौ रुपये के अंदर एक प्रोडक्ट की पिक्चर आपकी जो है कंप्लीट हो जाएगी। उसी के अंदर लाइफ स्टाइल फ़ोटो भी होगी, उसी के अंदर आपकी वाइट बैकग्राउंड भी होगी, वो सारी चीज़ें आपको चार पाँच सौ रुपये में कोई भी ऐसा लड़का करके दे देगा जिसको आती है फ़ोटोग्राफी या जिसके पास अच्छा कैमरा मौजूद है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपका, आपने एक कलर अपलोड कर दिया, उसकी पिक्चर्स अपलोड कर दी। अब ये आपसे पूछ रहा है कि आप यहाँ पर साइज़ बताइए, ठीक है। अगर आपकी ऐसी प्रोडक्ट है जो जिसके अंदर साइजिंग इन्वॉल्व है, ठीक है, तो आप यहाँ पर आपको डिफरेंट जो आपके यूनिट्स हैं वो आपको बता रहे हैं, जैसे यूएस सिस्टम हो गया, इंटरनेशनल सिस्टम हो गया, कॉलर साइज़ है। अगर हम शर्ट की बात कर रहे हैं तो फिर हम जाएंगे कॉलर साइज़ के ऊपर, क्योंकि वहाँ पर कॉलर साइज़ चलता है। अभी हम टी शर्ट की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर स्मॉल लार्ज मीडियम के ऊपर जाएंगे। तो ये आप अपनी प्रोडक्ट के हिसाब से खुद सेलेक्ट करेंगे। मैं फिर बता रहा हूँ, ये हर प्रोडक्ट की वेरिएशन डिफरेंट होगी, इंटरफेस डिफरेंट होगा, उसके अंदर एट्रीब्यूट्स उसके डिफरेंट होंगे, ठीक है। तो आप जो है उसे घबरा मत जाइएगा। तो अभी हम सेलेक्ट कर लेते हैं लार्ज, मीडियम, स्मॉल और एक्सेल, ठीक हो गया। ये चार साइजेस हमारे पास मौजूद हैं इस ब्लैक कलर की टी शर्ट के अंदर। अब आपसे पूछ रहा है साइज चार्ट, ये साइज चार्ट आपको अपलोड करना ज़रूरी है, लाजमी आपने अपलोड करना है, ठीक है। तो आप साइज चार्ट के लिए क्रिएट नाउ न्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। आ, उसके बाद आप यहाँ पर इसको कोई भी नाम दे सकते हैं अपनी मर्ज़ी का। यूनिट के ऊपर क्लिक करेंगे, सेंटीमीटर सेलेक्ट करके आप इसको ऐड कर लेंगे तो ये आपका साइज चार्ट इसके अंदर ऐड हो जाएगा, ठीक है। अब ये आपके पास ब्लैक कलर की जो आपकी प्रोडक्ट है ब्लैक कलर के अंदर आपने अपलोड कर दी। अब अगर ये सिंगल आप अलग अलग अपलोड कर रहे हैं तो आप ब्लैक के अंदर आपने कर दी, फिर आप अलग से न्यू, फिर आप अपनी जो लिस्ट है उसको उसके ऊपर जाके उसको बनाएंगे, वरना आप इसके अंदर और कलर्स भी ऐड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर ये आपको ऑप्शन दे रहा है प्लीज़ इनपुट, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको और और आपके सामने कलर्स आ जाएंगे। अभी इसने आपको मरून बता दिया, ठीक है। आपने इसको इसके ऊपर सेलेक्ट करने के बाद आप अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। अपलोड पे क्लिक करने के बाद मरून की जितनी पिक्चर्स हैं, ठीक है, वो सारे पिक्चर्स आप मरून के उस पर एंटर कर देंगे। एक और साइज़ अपलोड करना है आपको, फिर आप वापसी नीचे क्लिक करें, आप ब्लू के ऊपर क्लिक कर दें, तो फिर ये आपको ऑप्शन दे देगा कि आप ब्लू की जितनी पिक्चर्स हैं वो आप यहाँ पे अपलोड कर दें, ठीक है। तो जब आप अपलोड कर देंगे ये तीनों कलर्स, तो अब आपके सामने कुछ इस तरीके से ये दिखा रहा है प्रोडक्ट कि जो ब्लैक है उसके अंदर आपकी ये चार इसके अंदर साइजेस हैं, ठीक है। मरून के अंदर भी चार साइजेस हैं और ब्लू के अंदर भी चार साइजेस हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपकी आ गई प्राइस। अब फॉर एग्जांपल आप ये बेच रहे हैं ढाई सौ रुपये की, टू फिफ्टी, ठीक है। और आपके पास क्वांटिटी यहाँ पर जो आपके पास अवेलेबल क्वांटिटी है, ठीक है, वो वो आप इसको यहाँ पे मेंशन कर देंगे, जितनी भी क्वांटिटी आपके पास अवेलेबल है। तो उसके बाद सेलर एस के यू, ठीक है, ये आप अपनी मर्ज़ी से बना सकते हैं। जैसे मैं टी एस टी एस कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। बा, बाकी ये बाद में खुद जनरेट कर देगा अभी। उसके बाद ये आपसे पूछ रहा है कि आपके पास कोई फ्री आइटम मौजूद है, ठीक है, तो आप उसके ऊपर या तो रहने दें, अगर है तो दे दें। हमारी अभी हमारा जो केस है वो केस है टी शर्ट का, तो अभी कोई फ्री आइटम मौजूद नहीं है, तो यहाँ हम इसको ब्लैंक छोड़ देंगे, ठीक है। अब हम ऊपर आते हैं थोड़ा सा। यहाँ पर जब हमने ये ऐड कर ली सारी चीज़ें, उसके बाद अब ये आपसे पूछ रहा है कि आप इसको ऑप्शन आपको दे रहा है कि आप तमाम को कॉपी कर लें। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे जैसे ही, तो ये आपको पूरा सारा वैसे ही कॉपी हो जाएगा, ठीक है, जो आपने ऊपर फिल किया है। जैसे यहाँ पर आपने S K U seller, S K U जो था टी एस ब्लैक एल हो गया ये, ठीक है। उसके बाद मीडियम था, टी एस ब्लैक मीडियम हो गया ये, ठीक है। तो ये जो सेलर एस के यू जो है, ये आपकी खुद की आइडेंटिफिकेशन के लिए कि आप इसको खुद आइडेंटिफाई कर सकें, वो आप यहाँ पे डाला है आपने, ठीक है। अब अगर आपको कोई स्पेशल प्राइस ऑफ़र करना है कि जैसे अभी ये हमारी प्रोडक्ट जो है एक्चुअल प्राइस इसके टू फिफ्टी हैं, उसके बाद आप यहाँ पर मैं फॉर एग्जांपल स्पेशल प्राइस देना चाहता हूँ वन नाइन्टी नाइन, ठीक है। आप यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर सकते हैं कि मैं अट्ठारह तारीख से बीस तारीख तक इसके प्राइस वन नाइन्टी नाइन पे देना चाहता हूँ इसको, ठीक है। दो दिन के लिए इसके ऊपर समझें मैं सेल ऑफ़र कर रहा हूँ स्पेशल प्राइस। तो इस तरीके से आप जो है अपनी जो प्राइसिंग है उसको आप सेट करेंगे, ठीक है। बाकी आगे कैंपेन्स के अंदर क्या करना है वो सारी चीज़ें अभी हम आगे इसको और बहुत डीपली डिस्कस कर रहे होंगे रैंकिंग के अंदर इंशाल्लाह, ठीक है। उसके बाद अगले ऑप्शन के अंदर ये आपसे पूछ रहा है वारंटी टाइप, ठीक है। हमारी जो प्रोडक्ट है उसके अंदर कोई वारंटी मौजूद नहीं है तो हम इसको नो कर देंगे। उसके बाद सबसे आखिर के अंदर अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है आपकी प्रोडक्ट का वेट और डायमेंशंस। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने मुझे ये मैसेज करके मुझसे पूछा कि हमज़ा भाई डिलीवरी चार्जेस जो हैं वो हमारे बड़े ज़्यादा आ रहे हैं, ठीक है। तो उसकी वजह यह है कि आप अपनी प्रोडक्ट का साइज़ और उसकी जो वेट है वो गलत डाल रहे होंगे, इस वजह से आपके जो डिलीवरी चार्जेस हैं वो ज़्यादा आ रहे हैं। अब जैसे आप जो पैकेजिंग मटेरियल ऑर्डर कर रहे हैं, ठीक है, अब जैसे आपका एक फ्लायर है, ठीक है, उस फ्लायर का जो साइज़ है वही साइज़ आपने यहाँ पे डालना है, ठीक है, क्योंकि उस फ्लायर के अंदर आपकी प्रोडक्ट जा रही है तो आप उस फ्लायर के साइज़ के हिसाब से चलें और वो फ्लायर का साइज़ आप यहाँ पे डालें, ठीक है। अगर आपकी प्रोडक्ट अभी जो मैं बात कर रहा हूँ टी शर्ट की अभी मैं बात कर रहा हूँ, तो वो जो मेरे फ्लायर का साइज़ है उसी के अंदर उसने मैनेज हो जाना है। अब कुछ ऐसी प्रोडक्ट्स होती हैं कि जिनका जो बहुत छोटी होती हैं, कॉस्मेटिक का कोई आइटम है, ठीक है, तो उसके अंदर फिर आप फ्लायर का साइज़ वो तो फिर आधा हो जाएगा फ्लायर का साइज़ जो उसके अंदर, ठीक है। अगर स्मॉल फ्लायर भी है तो वो भी आधा हो जाएगा, ठीक है। तो आप उसके अंदर जो है फ्लायर का साइज़ भी डाल सकते हैं, वरना आप जो है उसको और कम करके लिख सकते हैं, तो बस ज़्यादा ना हो, ठीक है। और ऐसा भी ना हो कि आपने मतलब इतना हल्का डाल लिया, इतना नीचे कम कर दिया कि वो फिर आप परेशान हो गए बाद में कि यार ये तो डिलीवरी चार्जेस जो थे वो तो हुए नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आप फिर जो आपके एक्चुअल फ्लायर का जो भी आपका साइज़ बन रहा है, आपका स्मॉल है, लार्ज है, मीडियम है फ्लायर, वो आप सिंपल यहाँ पर डाल दें, ठीक है। और यहाँ पर फिर आप इसका वेट डाल देंगे, यहाँ पर आप इसका वेट डाल देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम अपनी प्रोडक्ट को लिस्ट करते हैं और ऑप्टिमाइज्ड वे के अंदर लिस्ट करते हैं। सिंपली आप इसके ऊपर सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। अभी मैंने यहाँ लिखा ही नहीं है सारी चीज़ें तो ये सबमिट नहीं हो रहा। आप सिंपली सबमिट के ऊपर क्लिक करके लिख देते हैं, चलें। जैसे सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपकी जो प्रोडक्ट है वो सक्सेसफुली पब्लिश हो जाएगी, ठीक है। इसके ऊपर आप डन कर दें।
डन करने के बाद आप के सामने ये शो हो रही होगी प्रोडक्ट्स जो भी आपने अपलोड की हैं यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पर आपके इस टैब के अंदर आपके पास सारे ऑप्शंस ये दे रहा होगा कि आपकी लाइफ कितनी है और सोल्ड आउट कितनी है, इनएक्टिव कितनी है, पॉलिसीज़ कितने, कहाँ कहाँ आपने वायलेट किए, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मेंशन कर रहा होगा। ठीक है, तो ये एक हमारा तरीका था कि जिस तरीके के ऊपर हम Daraz के ऊपर अपनी प्रोडक्ट को लिस्ट करते हैं। ठीक है, अब हम इसके आगे फर्दर आगे बढ़ते हैं और फर्दर आगे बढ़ के हम ये देखते हैं कि हमने जो Daraz शॉप है हमारी, ठीक है, उसके ऊपर हम क्या उस उसको हम किस तरह ऑप्टिमाइज़ करते हैं और फिर हम इंशाल्लाह रैंकिंग के ऊपर आ जाएंगे।